बच्चों, आज हम हिंदी में एकवचन और बहुचन को सीखेंगे पार्ट नौव यह, यह, वह, वे किसे एक व्यक्ति या वस्तू पास में होतो यह का उपयोगित किया जाता है यह, दिस, इदू, यह, दीज, इवू वह, किसी एक व्यक्ति या वस्तू दूर में होतो वह का उपयोगित किया जाता है यह से ज्यादा व्यक्ति या वस्तू दूर में होतो वे का उपयोगित किया जाता है वह मतलब देट, अदू, वे मतलब दूज, अवू यह, कलम है इदू, लेकनी दिस इज, पैन यह, कलम में है इवू, लेकनी गळू दीज आर, पैन्स यह, बहु अचन में यह हो गया कलम, कलम में बन गए हे, हे, हे के उपर एक डॉप डालना है में बहु अचन में हे, ऐसे ही यह, पुस्तक है इदू, पुस्तका यह, पुस्तके हैं यह संत्रा है This is an orange इदू कित्तले हन्नू यह संत्रे हैं इवू कित्तले हन्नू गळू These are oranges यह यह बन गया बहुआचन में संत्रा संत्रे हैं हैं के ओपर डॉट यह संत्रे हैं दूर में यह वस्तु हो तो वह कहते हैं बहुत सारे वस्तु हैं तो वे कहते हैं वह तित्ली है वह दाट दाट इस ए बाटफ्लाई अदू चित्ते वे तित्लियां हैं अवू चिट्टे गलू दूस आर बाटफ्लाईस वह वे बन गया बहुआचन में तित्ली इ के मात्रा आता है तो यां होता है इ यां तित्ली तित्लियां है ये के उपरे डॉट्ट वह तित्ली है वे तित्लियां हैं वह फल है अदू हन्णू दोजार फ्रूट्स वह वे बन गया फल फल ही रता है बहुआचन में भी है हैं है के उपर एक डॉट्ट वह फल है वे फल है वह फूल है दर्स फ्लार अदू हूँ वे फूल है अवू हूँ गडू दोजार फ्लार वह बहुआचन में वे बन गया फूल फूल ही रहता है बहुआचन में हैं हैं है के उपर डॉट्ट अब्यास उदाहरन के अनुसार वाक्य बनाओ उदाहरन बोलना बोलता है बोलते हैं एक वचन रूप और बहुआचन रूप एक वचन रूप मैं यहाँ लिखती हूँ यह क्या है एक वचन रूप और बहुआचन रूप बोलता है बोलते हैं सुनना वह सुनता है वह सुनता यह दू है वचन में वे सुनते हैं वे से ही कहना यह कहता है बहुआ चन में वे कहते हैं हें के उपर डॉट लिखना वह लिखता है वे लिखते हैं वे से ही उटना वह उटना यह उटता है यह उटते हैं जागना वह जाकता है वे जाकते हैं हैं पढ़ना यह पढ़ता है यह पढ़ते हैं एसे ही तैरना वह तैरता हैं है वे तैरते हैं है नहाँ प्रकता हैं लिखता हैं